तो छत्तीसगढ़ में चोरी का आरोप लगने के बाद एक ही परिवार के छह लोगों ने जहर खा लिया है और आत्महत्या करने की कोशिश की है। जब घटना की जानकारी पड़ोसियों को दी गई है, तब उन्होंने सभी को उपचार के लिए 108 एंबुलेंस की सहायता से जिला अस्पताल छमतरी में भर्ती कराया। वहीं पुलिस को भी घटना की जानकारी दी गई। घटना की जानकारी पुलिस को मिलते ही पुलिस भी मौके पर पहुँच गई। पीड़ित ने सुनील यादव ने बताया है कि इस महीने की 18 तारीख को पुलिस उसके पिता दिलीप को चोरी के आरोप में भखारा थाने ले गई थी। दिलीप को शाम को छोड़ा गया। वहीं 19 जुलाई की सुबह सरपंच और गाँव की पंचायत पदाधिकारी चोरी के संबंध में पूछताछ करने के लिए उनके घर पहुँच गए थे। सरपंच और पंचायत पदाधिकारियों ने चोरी हुई पायल और 500 रुपए को वापस करने के लिए कहा। इससे गाँव में उनकी बदनामी हो गई और सभी ने एक साथ आत्महत्या करने के लिए जहर खा लिया। भखारा थाने के प्रभारी संतोष जैन ने बताया है कि नेमचंद साहू ने दिलीप यादव पर चोरी की आशंका जताई थी। पुलिस उनके गाँव गई थी, लेकिन उनसे पूछताछ नहीं की गई थी। उन्होंने बताया कि पुलिस ने मामला दर्ज कर लिया है और आगे की जाँच की जा रही। तो अमरोहा से इस वक्त की बड़ी खबर राजनीति से जुड़ी हुई आप तक पहुँचा देते हैं। बीजेपी विधायक के खिलाफ ग्रामीणों का प्रदर्शन देखने को मिला है। विधायक संगीता चौहान के खिलाफ नारेबाजी की गई। गाँव में सड़क नहीं बनने से नाराज हैं ग्रामीण। वादों पर खरा नहीं उतरी है विधायक, ऐसा कहना है ग्रामीणों का। गाँव की मुख्य सड़क पर जलभराव है, कीचड़ अमरोहा के खजूरी गाँव का यह पूरा मामला है। गाँव के ऊपर कीचड़ भरा हुआ भरा हुआ है और इसके साथ साथ जल भी भरा हुआ है, जिसकी वजह से आवागमन में ग्रामीणों को काफी समस्याओं का सामना करना पड़ता है, जिसको देखते हुए आपको बताते चले संगीता चौहान के खिलाफ नारेबाजी की गई है ग्रामीणों की तरफ से और गाँव के बाहर ही उन्हें रोक दिया गया है। रोष देखा गया है ग्रामीणों के अंदर। तो विधानसभा चुनाव में इस साल भारी जीत के बाद 2024 को लोकसभा चुनाव को ध्यान में रखकर तृणमूल कांग्रेस आज शहीद दिवस मनाएगी। अपने सबसे बड़े वार्षिक कार्यक्रम के जरिए मुख्यमंत्री ममता बनर्जी के भाषण का प्रसारण अलग-अलग राज्यों में किया जाएगा। कार्यक्रम दोपहर दो बजे शुरू होगा। टीएमसी के एक वरिष्ठ नेता ने बताया है कि बनर्जी के भाषण को पश्चिम बंगाल में बड़े पर्दों पर प्रसारित किया जाएगा और पहली बार तमिलनाडु, दिल्ली, पंजाब, त्रिपुरा, गुजरात और उत्तर प्रदेश जैसे दूसरे राज्यों में भी इसे दिखाया जाएगा। उन्होंने बताया कि पश्चिम बंगाल में भाषण बंगाली में प्रसारित किया जाएगा, जबकि अलग-अलग राज्यों में स्थानीय भाषाओं में अनुवादित भाषण प्रसारित किया जाएगा। टीएमसी नेता ने बताया है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के गढ़ गुजरात में भी कई जिलों में टीएमसी के बनर्जी के भाषण को बड़े पर्दे पर प्रसारित करने की योजना है और उसने इस कार्यक्रम के बारे में लोगों को सूचित करने के लिए गुजराती में पुस्तिका वितरित करनी शुरू कर दी। गुजरात में 2022 में विधानसभा चुनाव है।
बता दें कि देश भर में 23 मार्च को शहीद दिवस मनाया जाता है। इस दिन अंग्रेजों ने तय समय से एक दिन पहले ही शहीद आजम भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु को फांसी पर चढ़ा दिया था। बंगाल में आज मनाया जाने वाला शहीद दिवस इससे अलग है। साल उन्नीस सौ तिरानवे में कलकत्ता में युवा कांग्रेस की रैली में पुलिस की गोलीबारी में मारे गए तेरह लोगों की याद में तृणमूल कांग्रेस हर साल 21 जुलाई को शहीद दिवस मनाती है। तो जम्मू कश्मीर के अनंतनाग में गोलीबारी की एक घटना में मामले सामने आ चुका है, जिसमें जम्मू कश्मीर के एक पुलिस कांस्टेबल की पत्नी और उनके बेटे पर गोलियाँ चलाई गई हैं, जिसमें दोनों गंभीर रूप से घायल बताए जा रहे हैं। दोनों घायलों को इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती करा दिया गया है और जहाँ अब दोनों की स्थिति जो है वो खतरे से बाहर बताई जा रही है। हालाँकि हमले में और किसी के हताहत होने की खबर नहीं है। बताया जा रहा है कि आतंकवादियों ने दहशत में फैलाने के लिए जम्मू कश्मीर में आतंकी हमला किया था, पुलिस को निशाना बनाया था। बता दें कि सोमवार को जम्मू कश्मीर पुलिस ने बड़गाम इलाके एक स्थानीय आतंकवादी और उसके चार सहयोगियों को गिरफ्तार करके लश्कर तैयबा के एक आतंकवादी मॉड्यूल का भंडाफोड़ करने का ऐलान कर दिया था। पकड़े गए लोगों के पास से हथियार और भारी मात्रा में गोला बारूद और आपत्तिजनक सामग्री भी बरामद हुई थी। मामले में सेना और सीआरपीएफ ने प्रतिबंधित आतंकवादी संगठन लश्कर तैयबा से जुड़े एक स्थानीय आतंकवादी को गिरफ्तार किया था, जिसके बाद उसके द्वारा दी गई सूचना के आधार पर बड़गाम पुलिस ने चार आतंकवादी सहयोगियों को गिरफ्तार करके आतंकियों को उग्रवादी।